Mom healthy and easy recipes में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे गर्मा गर्म kela Puri. पूरियाँ तो सभी ने खाया है, लेकिन क्या kela Puri खाया है आपने? तो आज ही ट्राई करें kela Puri और भुजिया, साथ में सलाद। kela Puri बनाने के लिए सबसे पहले एक भगोने में मैंने लिया है दो कटोरी गेहूँ का आटा। तो ये आधा केजी हो गया और इसके बाद यहाँ पर सौंफ लिया है। आधी चम्मच मैंने सौंफ लिया है, उसे क्रश करके इसमें डाल देना है। ज़्यादा हमें सौंफ का प्रयोग नहीं करना है। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर घी डाला है। घी डालने के बाद उसमें दो केले, पके हुए केले डालना है। याद रहे, यहाँ पर पके हुए केले ही डालें। इसके बाद अपने हाथों से अच्छे से मैश कर लें। अच्छे से पहले हमें आटे में इस केले को मिला देना है। मिलाने के बाद हम थोड़े थोड़े पानी देकर इसमें अच्छे से हम इसे गूँथ लेंगे। इस तरह से हमें गूँथना है, बहुत ही मुलायम गूँथ लेना है। इस तरह से जिस तरह से आप डो तैयार करते हैं रोटी के लिए उसी तरह से। अब हम इसे ढककर रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए। जब भी हम रोटी या फिर पूड़ी के लिए आटा को गूँथे ना, उसके बाद हम पंद्रह मिनट के लिए सेट ज़रूर रखें। इससे मुलायम और फूली फूली बनती है रोटियाँ या पूड़ियाँ। तो यहाँ पर कढ़ाई चढ़ाने के बाद अब हम इसमें तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद यहाँ पर हरी मिर्च थोड़ा सा कट करके मैंने डाला है। थोड़ा सा तीखा बनाना है और यहाँ पर भुजिया मैंने तैयार कर दिया है, aalu ki bhujiya, जो कि सभी को बहुत पसंद आता है। इसके बाद जब मेरा तड़क गया है तो इसमें हम डाले हैं प्याज। इसके बाद हम दो चार करी पत्ते डालेंगे। इससे स्वाद थोड़ा भुजिया का अलग आता है। जब हमारा प्याज आधी ब्राउन हो जाए तो इसमें हम डालेंगे भुजिया को। तो aalu ki bhujiya इस तरह से पतले पतले पीसेस करके रख लें। धोकर अच्छे से पंद्रह मिनट के लिए रख दें। इससे कि पानी इसका भुजिया का समाप्त हो जाता है और भुजिया अच्छा खिलकर आता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा दो मिनट भुजिया को भूनने के बाद इसमें हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से हमें मीडियम आंच पर भूनते जाना है। थोड़ी सी इसमें गरम मसाला मैंने डाला है, तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आप लोग नहीं भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि भुजिया हमारा बनकर तैयार है, तो इसे अलग रख देते हैं। अब हम पूड़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो kela Puri तो आपने देखा ही है, पंद्रह मिनट सेट हो गया, हो चुका है हमारा ये आटा। तो इसका लोई हम इस तरह से लेकर अच्छे से गोलाकार हम करेंगे। इसके बाद परथन में लपेटेंगे इसे और इसके बाद पूड़ी की तरह हम शेप देंगे। तो पूड़ी ही बना रहे हैं, तो यहाँ पर इस तरह से गोल गोल हम बेल लेंगे।
तो बस इसी तरह से हमें बाकियों पूड़ियों को भी अच्छे से बेल कर तैयार कर लीजिए। सभी पूड़ियाँ को तैयार करने के बाद ही हम कढ़ाई चढ़ाकर अच्छे से तेल डालकर उसमें गर्म होने पर अच्छे से इस तरह से हमें तल लेना है, छान लेना है। तो इस तरह से रिफाइंड ऑयल में अच्छे से पूड़ियाँ तल जाता है। तो देख सकते हैं कितना खिलकर आया है kela Puri. जब हम आटे का डो अच्छे से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दे ढककर मुलायम हो जाता है, उससे है कि पूड़ियाँ बहुत फूलती है। पूड़ियाँ या रोटी बनाओ तो बहुत ही अच्छे से फूल जाता है, तो ये ज़रूर कीजिएगा। देख सकते हैं कि हमारा पूड़ी गर्मा गर्म तैयार है kela Puri और साथ में भुजिया। तो आप इवनिंग के टाइम, रात के टाइम ये बनाकर खाएं या फिर नाश्ते में ले सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट पूड़ी भुजिया और सलाद। तो चलिए आज की रेसिपीज़ आप लोगों को कैसा लगा, बहुत ही आसान तरीका दिया है, घर पर बनाएं और खाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। बाय।